nagpur के अंतर्गत आने वाले गड्डी गोदाम परिसर के बौद्ध विहार के पास रहने वाले पूर्व केंद्रीय सांस्कृतिक मंत्री यशवंत निकोसे इनके मकान की गडर लाइन पिछले तीन महीनों से जाम हुई है। इस बारे में यहाँ के प्रभाग के पार्षद तथा मंगलवारी जोन के अधिकारियों को बार-बार शिकायत की है। इतना ही नहीं तो महापौर दयाशंकर तिवारी और मनपा के आयुक्त को भी लिखित शिकायत की है, लेकिन अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई, जिससे मनपा के महापौर और मनपा के आयुक्त के कामकाज पर प्रश्न चिन्ह लग गए हैं। पेश है हमारे संवाददाता संजय मेरे इनकी गड्डी गोदाम से ये रिपोर्ट। गड्डी गोदाम यह शहर का मध्य भाग है। इस गड्डी गोदाम परिसर में आधा दर्जन से अधिक इलाकों में गटर लाइन का गंदा पानी भर चुका है। हर ओर दुर्गंध का आलम है। गंदगी के मारे रहना मुश्किल हो रहा है। पिछले कई दिनों से नरकीय स्थिति में जीने को नागरिकों को मनपा के स्वास्थ्य विभाग, पार्षद और मंगलवारी जोन के अधिकारियों ने मजबूर कर दिया है। अब तक के मनपा को कई शिकायत पत्र लिख चुके ये है बसपा पार्टी के पूर्व केंद्रीय सांस्कृतिक मंत्री, जो आज भी गड्डी गोदाम स्थित बुद्ध विहार के पास एक छोटे से टिन के शेड में रहते हैं। कुछ दिन पहले मनपा के कर्मियों ने साफ सफाई के नाम पर इनके मकान के बाजू की गडर लाइन तोड़-फोड़ कर ऊपर से मिट्टी डालकर चले गए, जिससे ये गडर पूरी तरह से गंदगी की चपेट में है। गडर से गंदे मैले पानी की सही निकासी नहीं होने से इस परिसर में दुर्गंध बड़े ही पैमाने पर फैली है तथा बड़े-बड़े मच्छरों का आतंक है। इस परिसर में छोटे-छोटे बच्चे खेलते रहते हैं। इस गंदगी से काफी लोग प्रभावित हुए हैं। गड्डी गोदाम परिसर में गटर लाइन जगह-जगह क्षतिग्रस्त है। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक गटर लाइन बदलने के लिए फंड उपलब्ध नहीं हो पा रहा है। गड्डी गोदाम एक बड़ा इलाका आवासीय क्षेत्र है। इस इलाके में 200 से अधिक मकान हैं, जिसमें अनेक परिवार बसर कर रहे हैं। पूर्व केंद्रीय सांस्कृतिक मंत्री यशवंत निकोसे इन्होंने अपनी समस्या हमारे संवाददाता संजय मिरे इन्हें बताई और अब तक कितने बार शिकायत मनपा के अधिकारियों को की है, इस बारे में सभी कागजात दिखाए। सुंदर nagpur स्वच्छ nagpur की बातें करने वाले मनपा प्रशासन और महापौर इनका इस ओर कतई ध्यान नहीं है। यशवंत निकोसे इन्होंने महापौर दयाशंकर तिवारी से जल समस्या का हल निकालने की गुजारिश की तो महापौर ने भी हाँ हो जाएगा का आश्वासन तो जरूर दिया, लेकिन आश्वासन पर अभी भी अमल नहीं हुआ है, जिसके कारण गड्डी गोदाम में गडर लाइन जाम पड़ी है, जिससे लोगों का स्वास्थ्य खतरे से घिरा है।
दर्शकों नमस्कार, INBCN की टीम आज गड्डी गोदाम के तक्षशिला विहार के पास है। हम आपको बता दें कि स्वच्छ nagpur सुंदर nagpur की बात करने वाले मनपा प्रशासन की पोल अब खोलने हम जा रहे हैं। जी हाँ, गड्डी गोदाम परिसर में INBCN की टीम है, जहां पे हम आपको बता दें कि प्रतिदिन यहां पे कुछ गटर लाइन चोक हुई है, मगर अफसोस कि अब तक के स्वास्थ्य विभाग के किसी भी अधिकारियों का इस पर ध्यान नहीं है। कुछ कर्मियों ने यहाँ पे साफ सफाई, अ, का काम किया था, उसी दौरान कोई पाइपलाइन फटी थी और वो फटने के बाद नई पाइपलाइन नहीं डलवाई गई और जो की तो स्थिति में अभी भी पाइपलाइन पड़ी है, जिसके चलते गंदगी का आलम है और बहुत ही बदबू इस समय में वहाँ पर आ रही है। लेकिन ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम पल पल की जानकारी हमारे दर्शकों दर्शकों तक पहुँचाएं और उन्हें ये बताएं कि स्वच्छ nagpur सुंदर nagpur की डींगे हाँकने वाला और बड़ी-बड़ी बात करने वाला मनपा प्रशासन और पदाधिकारी, इनका कतई ध्यान नहीं है। अब हम आपको पल पल की जानकारी दे रहे हैं गंदगी के उस साम्राज्य की ओर। आइए हमारे साथ, आइए सीधा हम रुख करेंगे और यहाँ के जो परिसर के जो नागरिक जो रहते हैं यहाँ पे उनसे बात करेंगे। एक मैडम भी हमारे साथ में। आ, क्या बताओगे मैडम, क्या हुआ है आपके परिसर में, किस प्रकार की परेशानी है?
हमारे परिसर में यही परेशानी है, बारिश में हमेशा पानी भरता है, घरों में पानी घुसता है और ये नाली गटर ये बराबर साफ होते नहीं है।
तो,
ये समस्या है हमको और ये इसका निवारण होना चाहिए।
तो इसके बारे में आपने कभी शिकायत की यहाँ के पार्षदों से?
बहुत से लोगों को किए हमने, कारपोरेटर को भी किया, लेकिन उनका जवाब यही है हम लोग करेंगे करेंगे, लेकिन कोई कुछ नहीं करता। अभी इतना साल हो गए, हमारी इतनी उम्र हो गई है, पर कुछ नहीं हो रहा। समस्या जो कि तो ही है बस।
जिस प्रकार से गंदगी का आलम है, क्या कहना चाहोगे?
सब सब वो कितना भी सफाई करने वालों को बोल लेंगे वो थोड़ा सा करते और दूसरे को बोलेंगे तो वो बोलते क्या हमारा काम नहीं है ये, ऐसे बोलते।
क्या नाम है आपका?
यही समस्या है। चंद्रकांता मिश्रा।
तो आप है चंद्रकांता मेश्राम। ये मैडम ने बताया है कि किस तरह से यहाँ पे गंदगी का आलम है और यहाँ पे कोई भी सफाई कर्मचारी नहीं आता। अगर आता भी है तो ढाक के तीन पाँच जैसा उसका काम होता है, काम पूरी तरह से नहीं करता। आप क्या कहना चाहोगी?
सफाई रोज होना चाहिए, का कर्मचारी काम ही नहीं करते। कर्मचारी कामच नाही करत कोणी, नाही ऐकतच नाही बिलकुल. येऊन स्वच्छ करायच्या वेळेस नाचतात मोबाईल घेऊन.
यहाँ की गटर लाइन साफ है पूरी?
नाही, गटर लाईन म्हणतात आता तुम्ही या ना, आम्हाला सांगा ना, आम्ही येऊ म्हणून ते साफ स्वच्छ करायला. तोपर्यंत येत नाही कोणी, त्यांना जाऊन सांगावं लागते.
तो बताया क्या आपने उन लोगों को?
बरेचदा सांगितलं, मग आले होते साफ करायला.
फिर किया क्या उन्होंने सफाई?
हो, केली सफाई.
तो फिर परेशानी किस बात की है?
परेशानी बहुत ही परेशानी. पाइपलाइन नहीं है ठीक, टूट गई तो पूरे पानी बरसात में पूरा पानी जाता, पानी जाने के लिए जगह ही नहीं है, पूरे घर में पानी आता.
पानी की निकासी नहीं बराबर हो रही है, ऐसा इनका मानना है। और जिस तरह से देखिए अभी ये नया एक गटर के ऊपर में ये, अ, ढक्कन लगाया जरूर गया है, लेकिन वो भी क्रैक, अ, हो चुका है, जिससे किस दर्जे के ये यहाँ पे ढक्कन बिठाए गए ये समझना बहुत ही आसान है।
अभी हम बात करने जाएंगे इस समय हमारे साथ में निकोसे। निकोसे जी, आप ये बताइए कि क्या यहाँ की मुख्य समस्या है और किस तरह से आप लोग प्रभावित कौन से बातों से हुए हो?
अच्छा, जय भीम, नमस्कार। मैं पूर्व सांस्कृतिक मंत्री यशवंत निकोसे। हम लोग सभी, मेरे परिवार के लोग, मेरे मोहल्ले के लोग, हम ग्रसित हैं। मुख्य कारण है कि हमारे यहाँ की जो संडास लाइन है, आज तीन महीने से चौक है, लैट्रिन में हम जा नहीं सकते। हम कैसे करते हैं वो तो हम जानते हैं। और वो तो छोड़ो, उनके सरकारी कर्मचारियों ने हमारी संडास की लाइन तोड़ दी, चालीस फीट सोलह छः इंच वाली, अभी तक उसका कोई बंदोबस्त नहीं हुआ। और ये पानी के लिए नए वो लगाए, ढक्कन लगाए, वो भी नकली निकले, सब टूटे फूटे पड़े और पानी का तो जमा होता और ब-, गंदगी, बदबू, बास सब अभी भी वैसी है। कचरा साम्राज्य है पूरा कचरे का।
तो इस बारे में आपने मनपा के आयुक्त या एडिशनल कमिश्नर से बात की है क्या? यहाँ के पार्षदों को कोई निवेदन दिया है क्या, या अधिकारियों को इस बारे में जानकारी दी है क्या आपने?
दिया हूँ। पिछ-, हमारे यहाँ पे तीन तीन नगर सेवक मेरे बहुजन समाज पार्टी के हैं, उनसे भी चर्चा करी, कुछ नहीं हुआ। मैंने महापौर से चर्चा करी, कुछ नहीं हुआ। आयुक्त से मिला, कुछ नहीं हुआ। यहाँ तक कि जो बड़े बड़े आयुक्त सबसे मिला, पूरे महानगर पालिका में जहाँ जहाँ, और यहाँ तक कि हमारे मंगलवाड़ी जोन के एक से एक सब जो धुरंधर अधिकारी सबसे मिला, पर कुछ नहीं हुआ। आज हम जैसे कि वैसे ही है। और सबसे बड़ी चीज़ है ये गंदगी के कारण हमारे गड्ढे गोदाम में खास करके सांस की बीमारी हो गई है, दम की बीमारी हो गई है। नाइन्टी परसेंट लोगों को आप सर्वे करिए, अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो। कहाँ है साम्राज्य? मेट्रो सिटी, ग्रीन सिटी, स्वच्छ साम्राज्य कहाँ है?
अ-, अगर आपके मांगों को ये बार-बार दरकिनार कर रहे हैं तो अब आपका अगला, अगला कदम क्या होगा?
मैं तो आंदोलन करूँगा, चाहे कुछ भी मुझे बोले, महापौर के सामने जाके बैठ जाऊँगा, मेरी मांगे पूरी करो, वरना कुर्सी खाली करो। शासन प्रशासन सरकार आएंगे और जाएंगे, मेरे को क्या लड्डू लेना है? यहाँ नागरिक परेशान है, हम गंदगी में जी रहे हैं, टैक्स देते हम तो, हम टैक्स देने के बाद भी नर्क, नर्क गड्ढे गोदाम, लावारिस गड्ढे गोदाम में हम क्यों रहे? टैक्स तो साले बजाज नगर के लोग भी देते, वो स्वर्ग में रहेंगे, वो सिविल एरिया और हम नर्क एरिया। क्यों ऐसा भैया? हमारे साथ में भेदभाव क्यों, जातिवाद क्यों, सौतेला व्यवहार क्यों? मुझे जवाब चाहिए। एक पूर्व सांस्कृतिक मंत्री हूँ मैं, लखनऊ उत्तर प्रदेश का, पाँच साल राज किया हूँ, मुझे मालूम है फंड क्या होता है। और तुम मुझे बता दो फाइल चल रही है, फंड नहीं हमारा, फंड की सजा दंड क्यों हमको दे रहे हो? हमने क्या ऐसा गुनाह किया, क्यों सौतेला व्यवहार कर रहे हो ना? उन्नीस सौ बावन से आपने नगर पालिका खुला है ना, क्या है नगर पालिका? सब नागरिकों के सत्यानाश कर रहे हैं आप लोग। अब बताइए, अब ज़्यादा कुछ आप कुछ समझदार है, पढ़े लिखे लोग हैं, मुझे ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं। जय भीम, नमो बुद्धाय, सत श्री अकाल, आदाब, जय जिनेंद्र।
तो आप थे निकोसे जिन्होंने बात करते हुए ये कहा कि मनपा प्रशासन या पदाधिकारियों का कतई ध्यान नहीं है, आखिरकार वे सौतेला व्यवहार कर रहे हैं, ऐसा इनका कहना है।
और हमने जिस प्रकार से बताया कि यहाँ की कुछ जो संडास है काफ़ी लचर हालत हुई है, इतनी बदबू अब के समय में भी यहाँ पे आ रही है, गंदगी का आलम है, मगर ये हमारा कर्तव्य है कि हमारे दर्शकों को सभी समस्याओं से रूबरू करवाए और अधिकारियों को इस बात से रूबरू करा के अवगत कराए कि देखिए गड्डी गोदाम में कितनी बड़ी समस्या है और पिछले चार महीनों से समस्या आप जब जो कि तो स्थिति में पड़ी हुई है, मगर अफसोस के प्रशासन का ध्यान नहीं है। आइए हम सीधा रुख करना चाहेंगे। इस परिसर में हमेशा अच्छा काम करते हैं ऐसे प्रभात अग्रवाल भी हमारे साथ में हैं। प्रभात, आप ये बताइए कि जब आप यहाँ का मुआयना किए तो आपको क्या सबसे ज़्यादा यहाँ क्या गंदगी दिखी, क्या कहना चाहोगे?
विषय तो ये, सबसे पहले तो विषय गंभीरता के साथ में ये है कि यशवंत निकोसे जी, यशवंत निकोसे जी जो कि पूर्व सांस्कृतिक मिनिस्टर रहे मायावती जी की सरकार में 2007 से लेकर 2012 तक के, इतना साल उन्होंने अपना सारा जीवन काशीराम जी के साथ में समाज के उत्थान के लिए दिया। 30 साल का जीवन जो उनका रहा, सफ़र रहा, ये समाज के उत्थान के लिए उन्होंने दिल्ली, यूपी, पूरे देश में घूम घूम के समाज बहुजन समाज पार्टी को खड़ा किया। पार्टी को खड़ा करने के बाद में जब वो तीन साल बाद, तीन साल पहले, आज से तीन साल पहले जब वो nagpur आते हैं और वो देखते हैं कि उनके परिसर में जहाँ पे वो पैदा हुए किस तरीके से गंदगी का अंबार है, उस गंदगी को लेकर, उस समस्या को लेकर वो कई बार मनपा प्रशासन में गए, सहायुक्त के पास में गए, आयुक्त के पास में गए। हमारे जो अभी नवनिर्वाचित हमारे महापौर हैं जो कि बहुत प्यारी बातचीत करते हैं, उनके पास भी गए, पर बातचीत के बाद भी बहुत प्रेम से उन्होंने इनको बिठाया, बिठाकर इनसे कहा कि भाई मैं आपकी समस्या को दूर करवाता हूँ, पर उनके द्वारा भी इनकी समस्या को दूर नहीं किया गया। अब सवाल ये उठता है, जब जो एक सांस्कृतिक मंत्री रहते हुए जिनके पास में हज़ारों करोड़ों रुपए का फंड था, उस व्यक्ति को ये लोग फंड के बारे में समझा रहे हैं कि मेरे हमारे पास में फंड नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। आज के जो नेता हैं, मैं उनसे एक बात स्पष्ट समझाना चाहूँगा, उनको कहना चाहूँगा कि जिससे आप ये कह रहे हो कि आपके पास में फंड नहीं है और अभी करते तभी करते, जो आज इनका है वो कल आपका भी होगा। एक समय ऐसा आएगा कि हमारे जो शहर के वरिष्ठ नेता है, चाहे दयाशंकर जी तिवारी हो या खुद बसपा के संसा जो हमारे साथी हो, नगर सेवक हो, एक समय के बाद ये भी कभी बुजुर्ग बनेंगे, ये भी कभी बिस्तर पे आएंगे, ये भी कभी इसमें आएंगे कि जब लोगों के पास ये भटकते रहेंगे, जाते रहेंगे और जाते हुए के बाद लोग इनकी नहीं सुनेंगे और इनको इग्नोर करेंगे। वह स्थिति ये हो रही
अभी ले, लेकिन अभी आप ये बताइए कि अगर प्रशासन ने इधर या पदाधिकारियों ने ध्यान नहीं दिया, गड्डी गोदाम की ये जो लचर हालत बनी हुई है, इस समस्या को उन्होंने नहीं सुलझाया, तो आपकी अगली रणनीति क्या होंगी?
बिल्कुल आम आदमी पार्टी आंदोलन के लिए जानी जाती है, आप लोग को पता है। आंदोलन कर करते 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 आज आम आदमी पार्टी इस स्थिति में है कि पूरी देश की जनता आम आदमी पार्टी को पसंद कर रही है। अगर नहीं होता है तो निश्चित रूप से मानकर चलिए कि हमारे जो पूर्व मिनिस्टर रहे हैं यशवंत निकोसे साहब को हम लोग लेकर महापौर जी के केबिन में के पास में केबिन में जाके बैठेंगे और जब तक के महापौर, क्योंकि महापौर की पहली जिम्मेदारी है, भाई जब ताली कप्तान को तो गाली भी कप्तान को, जब वो फीते काटने के हकदार है, सबका सम्मान पाने का हकदार है, तो काम करने के भी हकदार है, उनको काम करना पड़ेगा। अगर वो नहीं करते हैं महापौर साहब तो हम निश्चित रूप से उनके कैबिन में जाके बैठेंगे और जब तक कि इनका काम चालू नहीं होता और वो ख़त्म नहीं होता, क्योंकि काम कोई लंबा चौड़ा है नहीं, एक दिन का काम है, जब तक एक दिन में अगर वो काम नहीं होता है तो उतने देर हम महापौर के कैबिन में बैठे रहेंगे, वो भी साथ में बैठे रहेंगे और हम भी खड़े रहेंगे वहाँ पर। जय हिंद, जय भारत।
तो दर्शकों को देखा कि किस तरह से गड्डी गोदाम के इस तक्षशिला विहार के बगल में जो निकोसी जी का मकान है, वहाँ पे किस तरह से गटर लाइन की लचर हालत हुई है। मनपा प्रशासन या फिर पदाधिकारी इनका कतई ध्यान नहीं है। इस बारे में महापौर से लेके स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों तक के निकोसे जी इन्होंने ज्ञापन दिए हैं। पिछले चार माह से वे लगातार ज्ञापन के ऊपर ज्ञापन, ज्ञापन के ऊपर ज्ञापन देते जा रहे हैं, मगर अफसोस कि अब तक के कोई भी ऐसा सॉल्यूशन या अच्छा कामकाज नहीं हुआ है, जिसके चलते निकोसे जी की ये बात सिर्फ निकोसे इनकी नहीं है, बल्कि इस परिसर के गड्डी गोदाम परिसर के कई ऐसे मकानों की है जहां पे सीवर लाइन चोक हुई है और गंदा मैला पानी ऊपर आ रहा है, बदबू गंदगी का आलम है और पूरी बदहाली हो चुकी है। ऐसे में क्या मनपा प्रशासन ध्यान नहीं देगा क्या? ऐसे में क्या पदाधिकारी ध्यान नहीं देगा क्या? लोकतंत्र में जीने वाले इन लोगों के साथ में ये जो भद्दा मजाक हो रहा है और निधि की बात कर रहे हैं, ये एक बहुत ही हंसी आने वाली बात है। इस पर प्रशासन ध्यान दे और जल्द से जल्द वो अपने फंड से खर्चा करके इसको सुधार करे और लोगों का उनको एक अच्छा काम, उनका अच्छा काम सरलता से हो और किसी भी प्रकार की कोई भी गंदगी का साम्राज्य न हो, क्योंकि सुंदर nagpur, स्वच्छ nagpur, सुंदर भारत, स्वच्छ भारत की डींगे हमेशा पीटी जाती है, बड़ी-बड़ी बातें की जाती है, मगर अमल नहीं किया जाता। क्या वाकई में आपको लगता है कि स्वच्छ भारत, स्वच्छ nagpur, सुंदर nagpur है? ऐसा अगर आपको लगता है तो सबसे पहले गड्डी गोदाम इलाके के तक्षशिला विहार के बगल में निकोसी जी का जो मकान है और वहाँ पे जो चेंबर लाइंस जो बिछाई गई, जो टूटी फूटी अवस्था में है, ढक्कन वहाँ के टूटे फूटे हैं, कूड़ा कचरा वहाँ जमा होना लाजमी है, उसे पहले दूर करना होगा, उसकी, अ, उसको अच्छे से उसकी स्वच्छता करना होगा। और जब ये सब काम अच्छा होगा तब कहीं हम लोग बड़े अभिमान के साथ nagpur का हर क्षेत्र के हर परिसर स्वच्छ और सुंदर है ऐसा कह सकते हैं। मगर अफसोस कि ऐसा अब तक हुआ नहीं है। हो सकता है कि मनपा प्रशासन इस news को देख के जागे और फौरन काम पे लगकर इन लोगों को न्याय दे, यही समय की मांग है। कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मिरे, INBCN NEWS, nagpur।